बॉर्णिंग स्टूडेंट्स आज जसी करांगे एक्ससाइज 1.4 दा थर्ड साम ठीक है साम है राउंड ओफ दा फोलॉइंग नंबर्स टू दा नेरेस थाउजेंड्स ठीक है साननों पता सी थाउजेंड किस तरह निख देया वान स्टेंड्स एंड थाउजेंड्स ठीक है इनननों 0 देविच कनवर्ट करना वा क्योंकि 1000 विच तिन जीरों हों दियाने ठीक है एंड अगर आ तिन नंबर मिढ़के 499 तक ने बान तो रहके 499 तक ने मतलब के 500 तों शोटे ने लेस तन 500 फिर तासी आवाले नंबर सेम रखने हैं ठीक है कुछ भी यह देविच एड नहीं करना वहलो कि आवाल नेक्स्ट डीजिट देविच कुछ भी आड नहीं करना जे ए वाड़े नंबर से डिकोड 500 दे इको लाएक थे जिमें इस तरह 982 लिखिया होया ना ए 500 तो जादा होगे ठीक है 499 तो भी जादा ने इसलिए उसी एक है चेंज करे आवा किस तरह क या चेंज आ नेक्स्ट डीजिट देविच बान प्लस कितावा पर जेकर एहे 982 ना होके 499 हुंदा फेर असी कोई चेंज नी सी करनी असी सिरुफ एथे ट्रिपल जिरो लगानी सी और आवाले नंबर सेम लिखने सी ठीक है एंड नेक्स्ट रूल ए या भी जेकर अपने को ये थ्री नंबर्स ने जेड़े ये 500 दे इक्वल ने इत्थे मानलो साथे कोड हुंदा 45500 आप 500 दे इक्वल आ गया फिर असी सामके में करना सी असी लिखना सी 00 and 03 नंबर 0 बिच गनवर्ट करने ही करने ने and next नंबर दे विच 1 प्लस कर देना ठीक है फिर साथे कोड आनसर प्लस नहीं करें जस्ट आ चेंज करें आवा जीरो दे विच एंड इत्थे ब्लस करना आके इन्हों सीख से बना ले या फिर साड़ा ए वाड आंसर होना सी ठीक है एंड थर्ड रूल ए या कि जे का सड़ा आ तिन्नो नंबर्ज ने जेड़े ये 500 तो भी जादा ने एत्थे लिखिया हो या जी में 982 ए साम दे विच जादा ही ने 982 फिर असी आ नंबर्ज नू था रूल दे अकॉर्डिंग तिन्नो जीरो बना ले या ने एंड जेड़ा इस तो अगला नंबर नेक्स्ट नंबर उस दे विच वान एड गर लिया ठीक है 6 बन गया 5 दे विच वान प्लस कीता 6 आ गया एंड फूर दा पूर इस तरह ही रहेगा क्लियर वच्चे